Hello and welcome to my channel Learn English Arfan Naik. आज के हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Box and Cox by John Meddison Morton text का पार्ट सेवन। इससे पहले हमने सिक्स पार्ट इस टेक्स्ट की डिस्कस कर लिए हैं। अगर वो आपने नहीं देखे हैं तो यहाँ पे आई बटन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको वो जो लिंक्स मिल जाएंगे। अगर नहीं तो आप चैनल पे जाके सीरियल वाइज सारी वीडियोस देख सकते हैं जिस पे हमने पूरा ट्वेल्थ क्लास का जो है लिटरेचर पार्ट कवर कर लिया है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो आ, बात चल रही थी, क्या चल रही थी, अब जो है वो बॉक्स सो गया है, वो रात को प्रिंटिंग कर रहा था तो सुबह आया तो अब वो जो है सो गया अपने रूम में। तब तक क्या होता है, तब तक Cox आ जाता है। Cox क्या बोलता है, well wonders will never cease. Conscious of being 11 minutes and a half behind time, I was sneaking into the shop in a state of considerable excitement when my venerable employer, with a smile of extreme benevolence on his aged countenance, said to me, Cox, I shan't want you today. You can have a holiday. तो यहाँ पे जो है Cox क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि ये जो हैरानगियाँ जो है कभी ख़त्म नहीं होती, हैरान हैरानी हमेशा इंसान को आती रहती हैं। बोलता है मैं तो टेंशन में था जब मैं ऑफिस में गया, ग्यारह मिनट में लेट हो गया, कितने ग्यारह मिनट साढ़े ग्यारह मिनट में लेट हो गया था। तो मैं सोच रहा था कि मैं लेट हो गया हूँ, ठीक है। बोलता है कि I was sneaking into the shop, मैं शॉप पे जा रहा था, वहाँ एक्साइटमेंट थी मेरे को। कौन बोलता है, Cox बोलता है। बोलता है when my venerable, venerable बोलता है रेस्पेक्टेबल एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर होता है जिसने उसको एम्प्लॉय किया था। तो बोलता है मेरे एम्प्लॉयर ने मुझे बोला with a smile of extreme benevolence on his aged countenance. तो उसने मुझे बोलता है कि मेरे एम्प्लॉयर ने मुझे बोला, एम्प्लॉयर मतलब जिसने उसको एम्प्लॉय वहाँ पे किया था, एक्सट्रीम स्माइल मतलब विद स्माइल, स्माइल से और एक्सट्रीम बेनेवलेंस, बेनेवलेंस और रिस्पेक्ट से, स्माइल से, बेनेवलेंस हम बोलते हैं स्माइल से उसने बोला। और मतलब उसके फेस पे क्या था, एक कॉन्टिनेंस, कॉन्टिनेंस उसके फेस पे जो है स्माइल दिख रहा था, जिसने उसको बोला। बोलता है सेड टू मी, मुझे बोला, कौन बोलता है, Cox बोलता है मुझे उसने बोला जब मैं शॉप पे गया, ठीक है। Cox I shan't want you today, बोलता है Cox आज आपकी ज़रूरत यहाँ पे शॉप पे नहीं है, आप आज हॉलीडे क्या करो, हॉलीडे एंजॉय करो। किसने बोला, Cox के एम्प्लॉयर ने Cox को बोला। किस दिन, जिस दिन वो सुबह गया था, बात करके सब अपने जॉब पे गया था, वहाँ पे उसको पता चल गया आज हॉलीडे है, तो वापस आ गया। वापस आते आते ये बोल रहा है, बोलता है thoughts of Gravesend and back fare one shilling instantly suggested themselves intermingled with visions of Greenwich, uh, Greenwich for four pence. They came the two penny buses and the penny boats. In short, I am quite bewildered. However, I must have my breakfast first. That will give me time to reflect. I have bought a mutton chop too, mutton chop, so I shan't want any dinner. कौन बोलता है ये, Cox बोलता है। जब उसके एम्प्लॉयर ने उसको बोला कि आज तेरे लिए हॉलीडे है, घर जाओ, तो उसको थॉट्स आए कि मैं ग्रेवसेंड एक जगह है इंग्लैंड में, वहाँ पे वापस चला जाऊँ। तो वहाँ पे क्या किया उसने, जल्दी से जो है एक मतलब गाड़ी पकड़ी, वहाँ पे जो फोर पेंस कुछ रुपये वहाँ पे दिए, फिर उसके बाद फिर दूसरी बस पे चढ़ा, उस पर बस पे चढ़ के टू पेनी उसने दिए, वहाँ पे किराया, तो वहाँ से वापस आया। कौन? Cox. Cox जो है अपने रूम, मतलब अपने रूम में अब वापस आया। बिविल्डर्ड होता है हैरान होना, बोलते हैं मैं बहुत हैरान हूँ इस time. However I must have my breakfast, अलबत्ता, हाउ एवर मतलब अलबत्ता, अलबत्ता मुझे ब्रेकफास्ट कर देना चाहिए। I will give me, that will give me time to reflect, अब फिर मुझे टाइम मिलेगा, मैं सोचूंगा थोड़ा बहुत। I have bought mutton mutton chop so I shan't want any dinner. बोलता है पहले मैं क्या करूँ, पहले मैं मटन चॉप खा लूँ तो फिर मुझे डिनर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कौन बोलता है ये? Cox बोलता है। Cox जो है अब कहाँ आया है? अपने रूम में वापस आया है, ठीक है। वो जॉब जाता था, कब जाता? सुबह जाता था, शाम को आता था। आज वो जल्दी आ गया है। क्या हो गया? जल्दी आ गया है। तो रूम में कौन है? रूम में Box पहले ही सोया हुआ है, क्योंकि वो शाम को जाता है, ठीक है, समझ आ गई। तो अब जो है हम देखते हैं नेक्स्ट क्या बोलता है, अब क्या करता है वो उधर अपने रूम में, ये ब्रैकेट में जो है ये उधर करता है, तो ये हमें बोलता है, राइटर बोलता है, पुट्स चॉप ऑन टेबल। वो चॉप जो मटन चॉप मतलब वो मीट जैसा जो लाया था उसने, वो रखता है टेबल पे। गुड ग्रेशियस, ये मतलब अभी अपने आप से बोलता है, I forgot the bread, hello what's that, a roll I declare, come that's lucky, now then a light the fire, to light the fire. अब वो अपने आप से बातें करता है, ओ ब्रेड जो है मेरे को भूल गया, ये क्या हो गया, ठीक है। अब जो है बोलता है मैं क्या करूँगा, आग जलाऊंगा। Hello seeing the match box on table, अब बोलते हैं हैरान, हेलो मतलब हैरान हो जाता है वो, बोलते हैं ओ मैच Box कहाँ पे, अब टेबल, माचिस कहाँ पे, वहाँ पे रूम में टेबल पे है। Who presumes to touch my box of matches, बोलता हूँ ये कौन बंदा है जो मेरी मैच Box को क्या करता है, टच करता है, इस्तेमाल करता है, अपने आप से ही बोल रहा है ये। Why it's empty, I left one in it, बोलता है ये खाली क्यों है, एम्प्टी मतलब खाली, ये खाली क्यों है तिल उसमें, उसमें तो एक ही तिल जो है मैंने रखी थी, एक तिल, वो तिल किसने इस्तेमाल की थी, माचिस की, वो की थी बोलिए Box ने इस्तेमाल। तो अब जो है इसको भी डाउट होने लगा, भाई ये बंदा कौन है जो इधर ये सारी जो है चीज़ों को कंज्यूम करता है। I take my oath I did, बोलता मैं कसम खाता हूँ मैंने एक तिल इसमें रखी थी, अपने आप से ही बोल रहा है ये वैसे। Why the fire is lighted, where the gridiron, बोलता ये आग किसने जलाई है, तो ग्रिडरॉन कहाँ है। तो ये सब जो है उसको इधर उधर का, इधर का उधर, उधर का इधर दिखता है वहाँ पे रूम में। किसको?
Cox को, ठीक है। On the fire I declare and what's that on it बोलता है, चूल्हे पे क्या है? ये क्या है वहाँ पे? चिकन चिकन है यहाँ पे? चिकन इट इज़ ये चिकन है इस पे। Well now upon my life there is quite coolness about Mrs Bouncer's proceedings that's almost amusing अच्छा ये सब मसला जो है मिसेस बाउंसर का है। यही मुझे बड़ा मतलब प्रॉब्लम वाली बात है कि ये सब जो मसला हो रहा है, ये मेरे रूम में इधर का उधर थतला पुतला है, इधर का उधर उधर का इधर। ये किसने किया? ये मिसेस बाउंसर ने किया होगा। अब वो जो है, पहले कौन शक करता था उस पर पहले बॉक्स करता था शक, अब Cox भी शक करने लगा, ठीक है? तो अब वो she takes my last match my coals and my gridiron to cook her breakfast by no no I can't stand this come out of that होता है, वो मेरी कोल इस्तेमाल करती है, माचिस इस्तेमाल करती है, ग्रिडरॉन इस्तेमाल करती है, सब कुछ इस्तेमाल करती है। एक तो मैं किराया भी देता हूँ। नहीं नहीं, अब ऐसा नहीं चलेगा, इससे बाहर निकलना ही होगा, उसको बोलना ही होगा। Pokes fork into leg of chicken and puts it on a plate on the table, then places his chop on the gridiron, which he puts on the fire. Now then my breakfast my breakfast things. अब वो क्या करता है, उस पॉक मतलब उस जो भी उसका चमचा जैसा होता है, वो उससे क्या करता है, चिकन को पहले प्लेट में डालता है, बाद में टे, टेबल पे रखता है, बाद में उसको ग्रिडरॉन पे रखता है। ग्रिडरॉन कहाँ पे रखता है? चूल्हे पे। अब वो बना रहा है उसको, तो वो बना के बाद में प्लेट में डाल देता है और जब प्लेट में डाल देता है और मतलब उसने ग्रिडरॉन पे डाल देता है तो आग जलाता है। Now my breakfast, वो अब सोचता है ब्रेकफास्ट में बनाऊँ इस पे, अब उसको मैं मतलब उस मटन चॉप को मैं अच्छी तरह बनाऊँ। Taking key from the ledge of the pour, open the door, opens door of the left hand store cupboard and goes out, slamming the door after him with a loud noise. तो चला जाता है डोर की तरफ, वो डोर को खोलता है, फिर डोर को जल्दी बस स्लाम होता है बंद करना, बड़े ज़ोर से उसको बंद करता है। कौन? Cox. तो वो रूम में सब कुछ ये मसला कर रहा है, खाना शाना बनाना, अपना मतलब ब्रेकफास्ट तैयार कर रहा है वो वहाँ पे। तो मसला क्या हो गया, तब तक जो है बॉक्स भी वहाँ पे सोया था। बॉक्स क्या करने लगा, suddenly showing his head from behind the curtains, और कर्टन को ऊपर उठाता है और सिर बाहर निकालता है। कौन? Box. Come in if it's you Mrs Bouncer, बोलता है आ जाओ आ जाओ, ये कोई अगर मिसेस बाउंसर है तो आ जाओ। You need not be afraid, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। I wonder how long I have been asleep, आप सोच रहे होंगे मैं मैं मतलब हैरान हूँ कितने देर तक मैं सोया हूँ। कौन बोलता है? Box. Suddenly recollecting Goodness gracious, my leg of chicken leaps off bed and runs to fireplace. Hello, what's this? A chop. Whose chop? Mrs. Bouncer, I'll be bound. अब जा रहा है, अब उसने वो क्या, वो बना रहा था ना चिकन, वो वो भी चॉप बना रहा था। कौन? चिकन लेग बना रहा था बॉक्स। तब तब तक उसको नींद पड़ गई थी। वो देखता है एकदम ऊपर उठ जाता है, फायर प्लेस की तरफ जाता है, बोलता है ओ यहाँ पे चॉप है, मैंने तो चिकन रखा था, ये किसका चॉप है? ये मिसेस बाउंसर का चॉप होगा, मटन चॉप जो बना रहा था ना वो। तो she thought to cook her breakfast while I was asleep with my coals too and my gridiron. Ha ha, but where is my chicken? Seeing it on table, here it is. Well, upon my life, Bouncer's going it. And shall I curb my indignation? Shall I uh, falter in my vengeance? No. Digs the fork into the chop, opens window, throws chop out, shuts window again. So much for Bouncer's breakfast, and now for my own. With the fork he puts the leg of chicken on the gridiron again. I may as well lay my breakfast things. वो वहाँ पे क्या करता है, एकदम वहाँ पे हंसता है, बोलता है इसने मेरा अपना ब्रेकफास्ट बना रही थी ये मिसेस बाउंसर, मेरा ब्रेकफास्ट साइड पे रख के अपना ब्रेकफास्ट बना रही थी, वो, वो मेरे कोल से बना रही थी, मेरे ग्रिडरॉन से बना रही थी, तो ये मेरा चिकन कहाँ रखा उसने। अब क्या करता है, उसको गुस्सा आता है, उसको वो सब कुछ वो उठाता है, उसका जो चॉप वहाँ पे था तो वो वहाँ से मतलब बदला निकालने के लिए, वेंजेंस होता है बदला निकाल, बदला निकालने के लिए उसको क्या करता है, विंडो से बाहर फेंक देता है वो चॉप। ठीक है, वो चॉप असली मिसेस बाउंसर का नहीं था, वो किसका था, Cox का था, मगर वो क्या करता है बॉक्स वो जो है बाहर फेंक देता है। बोलता है अब मिसेस बाउंसर का ब्रेकफास्ट बन गया, बाहर पड़ गया है, तो अब सोचता है अब मैं चिकन बनाऊंगा, अपने जो है अपना ब्रेकफास्ट की तैयार करूँगा चिकन लेग की। ठीक है, तो ये था इसका ये वाला पेज, तो ये थोड़ा डिटेल से पढ़ाना पड़ा तभी तो ये वीडियो लंबी हो गई। तो thank you आज के वीडियो के लिए। अगर आपने ग्रामर कोर्स ज्वाइन करना है तो व्हाट्सएप कीजिए eight four nine two eight zero two four eight nine, तो आप व्हाट्सएप वहाँ पे कीजिए तो आपको ग्रामर कोर्स में ज्वाइन करा देंगे। तो और भी कोई भी इंफॉर्मेशन आप कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें और शेयर अपने फ्रेंड्स के साथ करें। हाँ, ये चीज़ बहुत अच्छी लगी कि मतलब जो जो भी लेक्चरर्स हैं, जे एंड के के लेक्चरर्स हैं, वो मेरे वीडियोस को शेयर करते हैं अपने स्कूल के ग्रुप्स में। Thank you, उनका बहुत बहुत शुक्रिया अपने ग्रुप्स में शेयर करने के लिए। वो अपने ग्रुप्स में शेयर करते हैं। बच्चे मुझे बोलते हैं कि आज इस लेक्चरर ने, आज इस ग्रुप में, इस स्कूल के ग्रुप में आपकी वीडियो शेयर हुई, तो अच्छा लगता है कि लेक्चरर्स भी मेरे वीडियोस को प्रमोट करते हैं और वो भी चाहते हैं कि मतलब बच्चे इन वीडियोस को देखें और अच्छी तरीके से जब पढ़ाया तो बच्चे इंजॉय करते हैं। और सबसे पहले thank you बच्चों का, जो बच्चों बच्चे इनको देखते हैं और अच्छी तरह इंजॉय करते हैं वीडियोस को। और उनका भी thank you जो कमेंट में करते हैं, कमेंट अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं और हर एक कमेंट का जवाब मैं अच्छी तरह देता हूँ और बहुत मज़ा आता है। Thank you.